नमस्कार साथियों, CBVikal ITI guru में आप सभी का स्वागत है। दिल्ली iTi के इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट क्या क्या लेकर जाना है एडमिशन के टाइम, तो पूरा विस्तार से डिटेल में समझ लीजिए। सब कुछ ऑफिशियल साइट पे यहाँ पे दिया गया है, या मैंने हर पल की खबर आपको बताया है। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट के बारे में बता दें तो नीचे जब आएंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा जितने सारे डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, सब कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पे अवेलेबल है। आपको कहीं भटकना नहीं है, किसी से पूछना नहीं है, सब कुछ डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पे दिया गया है, अच्छे से आप जैसे चेक कर सकते हैं। देखिए रिपोर्टिंग ऑल एटॉट, जो आपने रिपोर्टिंग करेंगे अपने कॉलेज में, तो वहाँ पे जो अलर्ट के लिए जो iTi में आपके डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं वो डॉक्यूमेंट यहाँ पे दिया गया है। जैसे कि copy of seat allotment letter, तो पहले मैंने आपको बता दिया कि सीट अलॉटमेंट जो लेटर है उसको डाउनलोड कर लेना है, इसको भी साथ में लेकर जाना है। और जो आप जो है अपना जो आपने फॉर्म भरा है, इस फॉर्म को भी आपको जो फॉर्म ने भरा था उस फॉर्म का प्रिंट आउट भी आपको निकाल लेना है, उसको भी साथ में लेकर जाना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई देगा अगला जो दूसरा वाला ऑप्शन है, यहाँ पे copy of provisional admission slip, वही है प्रोविजनल एडमिशन स्लिप जो आपने एडमिशन कराया था उसी का जो है स्लिप आपको निकाल लेना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया है ऑल his original certificate. इसमें क्या रहता है, जैसे कि आपका हाई स्कूल का जो आपने हाई स्कूल लगा रखा है वो, ठीक है, हाई स्कूल के मार्कशीट और सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। अगर आपका मार्कशीट और सर्टिफिकेट एक ही में है, अब तो एक ही में आता है, एक ही में लेकर जाना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है ये हो जाएगा। अगर आपके पास कोई और डॉक्यूमेंट है तो आप लेकर जा सकते हैं, ओरिजिनल और फोटोकॉपी दोनों लेकर जाना है। इसके बाद यहाँ पे तीसरा सेल्फ अटेस्ट जो है फोटोकॉपीज़, मतलब कि जितने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएंगे उसको सेल्फ अटेस्ट कर लेना है। जैसे कि मान लीजिए कोई डॉक्यूमेंट है तो नीचे जो है आपको अपना जो है यहाँ पे साइन कर देनी है, ठीक है, वहाँ पे साइन कर देना, ये तो सेल्फ अटेस्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे दोस्तों दिया है कि जो है यहाँ पे दिया ये होता फोटो कॉपी अटेस्ट, जो आपने फोटो कॉपी लिया है उसे अटेस्ट कर देना है, ठीक है। इसके बाद medical fitness certificate, medical certificate आपको इसी प्रारूप में मैं दिखा दूंगा कैसे आपको बनवाना है वो भी बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए। इसके बाद जो है आपका सेल्फ अटेस्ट प्रोहिबिशन जो है रैगिंग, ये भी आपको मिल जाए, कहाँ पे अभी बताऊंगा कहाँ मिलेगा, अंडरटेकिंग वाला, ये सब कुछ जो है आपको यहीं पर मिल जाएगा। और इसके बाद देखिए यहाँ पे सेल्फ अटेस्ट करेक्टर सर्टिफिकेट भी आपको खुद से बनाना है, ठीक है। आधार कार्ड की जो है फोटो कॉपी और ओरिजिनल दोनों लेकर जाना है और तीन फोटो भी आपको लेकर जाना है। तो यहाँ पे दोस्तों ये तो डॉक्यूमेंट हो गया। अब जो यहाँ पे तीन चार डॉक्यूमेंट हैं ये आपको कहाँ मिलेगा आपको बता दें, जैसे कि आपका करेक्टर सर्टिफिकेट, अंडरटेकिंग वाला और सी जो, ये तीन डॉक्यूमेंट जो है आपको कहाँ मिलेगा वो भी मैं आपको प्रारूप दिखा दे रहा हूँ। मेडिकल सर्टिफिकेट दोस्तों जो अन्य डॉक्यूमेंट है उसको पाने के लिए आपको इसी ऑफिशियल साइट पर ऊपर यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे दिखाई देगा ऊपर प्रोस्पेक्ट का जो है ऑप्शन, ठीक है। आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे दिखाई देगा जो है आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन, जो ये पहला वाला है इसको आपको यहाँ पे जो है लिखा है यहाँ पे व्यू, तो यहाँ पे इसको डाउनलोड कर लेना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे ये आपके सामने डाउनलोड हो जाएगा। तो देखिए मैंने पहले से डाउनलोड कर लिया है, आप इस पर ओपन करेंगे। जब आप इसको ओपन करेंगे तो इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। आप सबसे एकदम नीचे आ जाना, लास्ट में नीचे जब आपको आएंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा आपका जो है डॉक्यूमेंट।
यहाँ पे देखिए नीचे आएंगे तो आपको दिखाई देगा, यहाँ पे लगभग सतहत्तर पेज नंबर पर आएंगे, सतहत्तर नंबर पेज पर आएंगे तो आपको मेडिकल सर्टिफिकेट का प्रारूप यहाँ पे मिल जाएगा। मेडिकल सर्टिफिकेट जो है ये आपको देखिए यहाँ पे दिया गया है, इसको जो है गवर्नमेंट डॉक्टर से बनवाना है, जो सरकारी डॉक्टर होते हैं, ठीक है। आप किसी सरकारी हॉस्पिटल में जाके ये पूरा जो है PDF इसको आपको निकाल लेना है प्रिंट आउट, और यही जो है ले जाकर वहाँ पर बनवा लेना है, ठीक है। सब कुछ यहाँ पे चेक करके जो है आपको यहाँ पे जो डिटेल है वो फिल करके यहाँ पे दे देंगे। यहाँ पे जो है आपका हाइट वगैरह वेट वगैरह सब कुछ यहाँ पे हाइट वेट आपका जो है यहाँ पे कलर वो सब वो सब जो है यहाँ पे लिख के आपको दे देंगे। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे साइन करेंगे, साइन मोहर कर देंगे, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह। देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर होना जरूरी है, बिना रजिस्ट्रेशन नंबर के होगा नहीं। यहाँ पे अपना साइन करेंगे ऑफिसर और रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे होगा तभी जो है वैलिड माना जाएगा। इसके बाद जब नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे करेक्टर सर्टिफिकेट दिखाई देगा। ये करेक्टर सर्टिफिकेट आपको खुद से बनाना है, जैसे आपको यहाँ पे नाम वगैरह लिख लेना है, ठीक है। यहाँ पे अपना एड्रेस वगैरह लिख लेना है, यहाँ पे जो है कितने साल से रह रहे हैं ये सब कुछ लिख लेना है। इसके बाद जो है यहाँ पे आपको साइन कर देनी है, ठीक है, यहाँ पे साइन कर देनी है। अगर आप किसी और से बनवा रहे हैं तो यहाँ पे जो है उनका मुहर वगैरह होना चाहिए, लेकिन आप खुद से बना लीजिए, ठीक, कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और या फिर कॉलेज कॉलेज से अगर आप स्कूल से बनवाना चाहते हैं तब भी जो है आप कॉलेज स्कूल से बन जाएगा। देखिए यहाँ पे दिया गया है कि प्रिंसिपल का जो है स्कूल से कॉलेज से आप यहाँ पे बनवा सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से भी आपका जो है वहाँ पे चल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा प्रोफेशनल रैगिंग का, तो ये भी जो है खुद से आपको भर लेना है, कोई बड़ी बात नहीं है भरना, ठीक है। इसके बाद जो है नीचे आ जाना है, इसके बाद अंडरटेकिंग वाला मिल जाएगा, इसको भी आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है, इसको भी आपको भर लेना है। और यहाँ पे देखिए इसके बाद दिखाई देगा आपको जो है ये तो आप लोग के लिए नहीं है, जम्मू कश्मीर कोटा वाला के लिए है, सबके लिए नहीं है ये डॉक्यूमेंट। इसके बाद जब नीचे आएंगे तो कुछ और डॉक्यूमेंट आपको मिलेगा, ये भी जो है सबके लिए नहीं है, कुछ लोग ही कुछ जो इस कैटेगरी में आते हैं, दिव्यांग की कैटेगरी में आते हैं उनके लिए है, ठीक है। बाकी डॉक्यूमेंट यहाँ पे सब कुछ डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा, पूरा चेक कर लीजिए। और यहाँ पे जो जो डॉक्यूमेंट लगने वाला है मैं आपको बता दे रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पे अगर कोई आठवीं की मार्कशीट सर्टिफिकेट लगाया है तो वो जो है ये वाला डॉक्यूमेंट लगा सकता है, ठीक है। यहाँ पे इसके बाद नीचे आएंगे तो सारे डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये भी डॉक्यूमेंट सबके लिए नहीं है, जो वीडियो के अंतर्गत आते हैं उनका जो है इस कैटेगरी में है तो ये डॉक्यूमेंट लगा देंगे। बाकी जो है नीचे जो डॉक्यूमेंट है ये कोटा वाला जो संबंधित है उनसे संबंधित है। जैसे मान लीजिए कोई एम्प्लॉई है, उनका जो है कोई घर का कोई iTi करना चाहता है तो सेल्फ कोटा के लिए ये जो है उनके लिए है, तो यहाँ पे पूरा डॉक्यूमेंट आप चेक कर सकते हैं। बाकी जो है यहाँ पे माइनॉरिटी के अल्पसंख्यक के लिए है, यहाँ पे दिया गया है, मतलब सारे डॉक्यूमेंट आपको इसी पे मिल जाएंगे और सारे सारे डॉक्यूमेंट जो है आपको फिल करके लेकर जाना है। ये आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो है उनके लिए है, ये पूरे डॉक्यूमेंट आपको इस प्रकार से बनवा लेना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए गार्जियन अंडरटेकिंग कैंडिडेट गार्जियन के लिए है, तो ये आपको भी गार्जियन से बनवा लेनी है। और यहाँ पे दिया है कैंडिडेट है पेरेंट गार्जियन, ये भी डॉक्यूमेंट अंडरटेकिंग वाला है, तो ये भी आपको जो है बनवा लेना है। ये सारे डॉक्यूमेंट मतलब कि ये है कि जो आपको PDF निकाल के उसको फिल करके जो है आपको लेकर जाना होगा। अगर ये डॉक्यूमेंट आपको नहीं बनवाना नहीं बनवा सकते हैं या फिर नहीं बनवा पाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी, डॉक्यूमेंट सभी लेकर जाना है तभी आपका एडमिशन वहाँ पर हो पाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thanks for watching.